हेलो बच्चों, आज की अपनी संस्कृत व्याकरण की इस कक्षा में हम लोग पढ़ेंगे बालिका के शब्द रूप। ठीक है? तो बालिका एक आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है? आकारांत कैसे? इसके अंत में बड़ा आ है, इसलिए ये आकारांत है। स्त्रीलिंग ये स्त्री जाति का बोध कराता है, इसलिए ये स्त्रीलिंग है। ठीक है? और बच्चों शब्द रूप शब्द रूप हम लोग किसके पढ़ते हैं? जिस प्रकार आप लोग क्रिया के रूपों को धातु रूप कहते हैं, ठीक है, वैसे ही जो संज्ञा और सर्वनाम के रूप होते हैं उनको शब्द रूप कहते हैं, ठीक है। यानी कि शब्द रूप के अंतर्गत हम लोग जो संज्ञा या सर्वनाम होते हैं उनके रूप पढ़ते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे बालिका के शब्द रूप, ठीक है। शब्द रूप में बच्चों दो चीज़ें होती हैं मेन, विभक्तियाँ होती हैं और वचन होते हैं। तो वचन आप लोगों को पता है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, तीन वचन होते हैं संस्कृत में। और एक वचन एक व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है, द्विवचन दो लोगों के लिए, बहु बहुवचन तीन या तीन से अधिक के लिए, ठीक है। और विभक्तियाँ, आपने कारक और विभक्ति, विभक्ति चिन्ह पढ़े हैं, ठीक है। तो उसमें ये प्रथमा से लेकर सप्तमी तक विभक्ति होती है और एक संबोधन होता है। प्रथमा से लेकर सप्तमी तक विभक्तियाँ और संबोधन, इतनी चीज़ें होती हैं शब्द रूप में, और इसी के अनुसार इसके रूप चलते हैं। जब हम लोग हिंदी से संस्कृत में अनुवाद करते हैं या संस्कृत से हिंदी में अनुवाद करते हैं तो उस समय हमको वचन का और विभक्ति का ध्यान रखना पड़ता है। जैसे हम लोग धातु रूप में पुरुष और वचन पढ़ते हैं, ठीक है, वैसे ही यहाँ पे भी विभक्ति और वचन है। इसमें आइए शुरू करते हैं। प्रथमा विभक्ति बालिका का एक वचन है बालिका, द्विवचन है बालिके, बहुवचन है बालिकाः। तो जब आप लोगों ने बच्चों विभक्तियां पढ़ी थी, तब विभक्ति और कारक और विभक्ति पढ़ा था, तो उसमें कुछ विभक्तियों के चिन्ह दिए हुए थे, ठीक है। तो ये वाक्य के समझने के लिए, ठीक है, शब्द को समझने के लिए कि अगर वाक्य हम जब कोई वाक्य पढ़ते हैं तो उसमें जो ये चिन्ह दिए होते हैं, ठीक है, तो उसके आधार पे हम पहचान पाएंगे कि इसमें कौन सा रूप हम लोग लगाएंगे। तो प्रथमा का चिन्ह क्या होता है?
कर्ता ने प्रथमा, ऐसे एक चार था, कर्ता ने प्रथमा, कर्म को द्वितीया, ठीक है। तो प्रथमा का चिन्ह होता है ने, तो यहाँ पे बालिका है एक वचन, तो ये क्या हो जाएगा? बालिका ने या लड़की ने। और द्विवचन है बालिके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? दो लड़कियों ने या दो बालिकाओं ने। और बहुवचन है बालिका, तो इसका क्या हो जाएगा? बहुत सी लड़कियों ने या बहुत सी बालिकाओं ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं द्वितीया। द्वितीया का एक वचन है बालिकाम, द्विवचन है बालिके, बहुवचन है बालिका। दोस्तों द्वितीया का चिन्ह होता है को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक वचन में? लड़की को, ठीक है, या बालिका को। द्विवचन में हो जाएगा दो लड़कियों को या दो बालिकाओं को, और बालिका बहुवचन हो जाएगा बहुत सी लड़कियों को, ठीक है, या बहुत सी बालिकाओं को। तृतीया है, तृतीया का एक वचन है बालिकया, द्विवचन है बालिकाभ्याम, बहुवचन है बालिकाभि। तृतीया का चिन्ह होता है बच्चों से, से और के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे बालिकया एक वचन है, तो यानी कि लड़की से, लड़की या लड़की के द्वारा, बालिका से या बालिका के द्वारा, ठीक है। द्विवचन बालिकाभ्याम यानी कि दो लड़कियों से या दो लड़कियों के द्वारा। बहुवचन है बालिकाभ यानी कि बहुत सी बालिकाओं से या बहुत सी बालिकाओं के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चतुर्थी, ठीक है, तृतीया हो गया है चतुर्थी। चतुर्थी का एक वचन है बालिकाय, बालिकाभ्याम, बालिकाभ्या, बालिकाय, बालिकाभ्याम, बालिकाभ्या। चतुर्थी का चिन्ह होता है बच्चों को के लिए, ठीक है, को या फिर के लिए। बालिकाएँ में क्या हो जाएगा? बालिका को या बालिका के लिए। द्विवचन बालिकाभ्याम, दो बालिकाओं को या दो बालिकाओं के लिए। बालिकाभ्या बहुत सी बालिकाओं को या बहुत सी बालिकाओं के लिए, ठीक है। पंचमी, पंचमी का एक वचन है बच्चों बालिकाया, बालिकाभ्याम और बहुवचन है बालिकाभ्या। पंचमी का चिन्ह होता है बच्चों से, जो कि यूज होता है अलग होने के अर्थ में, ठीक है। जब कोई चीज़ किसी से अलग होती है तो वहाँ भी जब से लगता है तो वहाँ भी पंचमी विभक्ति होती है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? बालिकाया, यानी कि लड़की से या बालिका से, बालिकाभ्याम दो बालिकाओं से और बालिकाभ्य बहुत सी बालिकाओं से। षष्ठी, षष्ठी का एक वचन है बालिकायाः, द्विवचन है बालिकयो, बहुवचन है बालिका नाम। ठीक है, तो षष्ठी का चिन्ह हो, होता है बच्चों का की के रा री रे नानी ने, का की के, ठीक है। बालिकाया में हो जाएगा बालिका का, ठीक है, एक लड़की का, और बालिकयो दो बालिकाओं का, और यहाँ पे बालिका नाम बहुत सी बालिकाओं का, ठीक है। सप्तमी, सप्तमी का एक वचन है बालिकायाम, द्विवचन है बालिकयो, बहुवचन है बालिकासु। सप्तमी का चिन्ह होता है बच्चों में और पर, में और पर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक वचन में बालिका में या बालिका पर, द्विवचन में दो बालिकाओं में या दो बालिकाओं पर, और बहुवचन में बालिकासु, बहुत सी बालिकाओं में या बहुत सी बालिकाओं पर, ठीक है। और संबोधन, संबोधन आप लोग जानते हैं, किसी को संबोधित करने या पुकारने के लिए संबोधन का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हे बालिके, एक लड़की को संबोधित किया जा रहा है, हे बालिके एक वचन। दो बालिकाओं को संबोधित किया जा रहा है तो भी हे बालिके, और बहुत सी बालिकाओं को तो हे बालिका, ठीक है। अब इसको हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं एक साथ। इसका आप लोगों को पता है कि शब्द रूप में विभक्तियां होती हैं और वचन होते हैं, तो ये अपनी जगह पे स्थिर रहेंगे, ठीक है। आप लोगों को याद क्या करना है तो आप लोगों को पता है कि प्रथमा से लेकर सप्तमी तक, फिर संबोधन विभक्तियों में होता है और एक वचन, द्विवचन, बहुवचन यहाँ होता है। आपको याद क्या करना है, इतना पोर्शन, ठीक है, ये आपको याद करना है। तो इसको याद करने के लिए आप इसमें कुछ कॉमन वर्ड्स, ठीक है, देखिए एक जैसे ये आपका तीनों तृतीया चतुर्थी पंचमी, तृतीया चतुर्थी पंचमी का जो द्विवचन है सेम है बालिकाभ्याम, आपने एक बार याद कर लिया, बस आपको ये देखना है कि तीन जगह पे है, तृतीया चतुर्थी पंचमी तीनों का द्विवचन सेम है, और प्रथमा द्वितीया का द्विवचन सेम है, ठीक है, और पंचमी और षष्ठी का एक वचन सेम है, ठीक है, और इसका ये षष्ठी और सप्तमी का द्विवचन भी सेम है। तो यहाँ पे देखिए आप बालिके, बालिकाभ्यम, बालिकयो, इतने ही चीज़ें आई हैं और आपको बाकी वो उसी के तरह है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बहुवचन प्रथमा और द्वितीया का बालिका है और चतुर्थी पंचमी का बहुवचन बालिकाभ्य बालिकाभ्य, ये ठीक है, ये सेम है। तो आप लोग इनको देख के इसकी अपने दिमाग में पिक्चर बना सकते हैं कि ये ये यहाँ पे होगा, ये वर्ड रिपीट हो रहे हैं, बाकी हमको ये याद करने हैं, इसके आसपास के याद कर लिया, ठीक है। चलिए इसको एक बार पढ़ लेते हैं। बालिका बालिके बालिकाः, बालिकाम बालिके बालिकाः, बालिकया बालिकाभ्याम बालिकाभ्य, बालिकाए बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः, बालिकाया बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः, बालिकायाः बालिकयो बालिकानां, बालिकायां बालिकयो बालिकासु, हे बालिके हे बालिके हे बालिकाः। तो बच्चों ये थे आपके बालिका के शब्द रूप। अब देखिए नीचे नोट करके लिखा हुआ है, लता, छात्रा, अध्यापिका, पाठशाला, चेतना, रमा आदि जितने भी आकारांत होगा, ठीक है, आकारांत स्त्रीलिंग शब्द हैं, इन सब के रूप भी इसी प्रकार चलेंगे। यानी कि आकारांत स्त्रीलिंग यानी कि जिसके आ, लास्ट में बड़ा आ होगा वो वाले और स्त्रीलिंग शब्द, ठीक है, आकारांत स्त्रीलिंग शब्द जो भी होंगे वो सब ऐसे ही चलेंगे। तो अगर आपने एक रूप बालिका का याद कर लिया तो आपको लता, छात्रा, अध्यापिका, पाठशाला, चेतना, रमा आदि के याद करने की आवश्यकता नहीं है और वो रूप ऐसे ही चलेंगे, ठीक है। इसमें आपका यही फायदा होता है कि अगर एक रूप याद कर लिया तो बाकी रूप आप लोग उसी के आधार पर लिख सकते हैं, क्योंकि सेम टाइप के जो शब्द होते हैं उनके रूप एक ही जैसे चलते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप लोग इसको लिख लीजिए अपनी कॉपी में और याद करिए, और कहीं पे अगर कुछ पूछना हो, कोई क्वेरी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और पूछिए, ठीक है।